नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Poonam Singh Recipes में और मैं पूनम आज लेकर आ रही हूँ आप सबके लिए पकौड़े की रेसिपी फ्रेंड्स। तो बरसात के मौसम में बिना पकौड़े का तो अच्छा लगता नहीं है। जब बारिश हो तो जी मचलता है कि पकौड़े बनाएं, तो हम ले लिए हैं 200 ग्राम चना का दाल। आप बेसन का भी बना सकते हैं। तो इसे पाँच से छः घंटा या होल नाइट इसे पानी में आप फुलाकर छोड़ दीजिए और इसका अच्छी तरह से पानी साफ़ कर लीजिए। उसके बाद इसमें हम ले लिए हैं लहसुन छः कलियाँ, आठ नौ हम ले लिए हैं हरी मिर्च और इसमें जाएगा अब अदरक का टुकड़ा, एक इंच का टुकड़ा हम डाल दिए। आप चाहें तो इसका पेस्ट भी मिलाकर डाल सकते हैं। हम यहाँ चना पीसना था ही, चना दाल, तो सारी सामग्री को एक साथ मिक्सर जार में पीस ले रहे हैं। कसूरी मेथी हम ले लिए हैं एक सर्विंग स्पून। कसूरी मेथी डालकर आप पकौड़े बनाइए चना दाल में, बहुत ही क्रिस्पी, कुरकुरे और स्वादिष्ट लगते हैं ये पकौड़े। आप लोग इस बरसात ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। तो इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा दरदरा ही पेस्ट बनाएंगे। तो इसमें हम काली मिर्च डाल दिए आधा चम्मच, आधा चम्मच जीरा पाउडर जीरा डाल दिए हैं, साबुत जीरा, और धनिया पाउडर हम ले लिए हैं आधा चम्मच से एक चम्मच के बीच, हल्दी आधा चम्मच और आधा चम्मच हम ले लेंगे लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हरा मिर्च थोड़ा तीखा कम था तो इसलिए हम लाल मिर्च भी ऐड कर दिए हैं इसमें। और थोड़ा ही पानी डालकर इसका एक दरदरा हम स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए यहाँ दाल पीसकर हम पेस्ट बना लिए हैं। अब इसको हम क्या करेंगे कि प्याज में मिलाएंगे। तो यहाँ चार मीडियम साइज़ का हम प्याज ले लिए हैं। इसको हम बारीक बारीक काट लिए हैं फ्रेंड्स। आप चाहें तो गोल भी काट सकते हैं, स्क्वायर भी, जो शेप आपको मन हो आप काट सकते हैं अपने पसंद के अनुसार। और इसी में सारा हम बैटर जो तैयार किए हैं चना दाल का, इसको हम डाल देंगे और डालकर इसे बहुत ही अच्छी तरह से पहले चम्मच से मिलाएंगे। और चम्मच से मिलाने के बाद फिर हम क्या करेंगे कि इसको हाथ से मिलाएंगे। उसके पहले हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक अपने अंदाज से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, आपको जैसा टेस्ट पसंद हो फ्रेंड्स। और इसी में हम थोड़ा सा डाल देंगे हींग। हींग भी बहुत स्वादिष्ट बनाता है हमारे पकौड़े को। और इसको देखिए हम मिला दे रहे हैं चम्मच से। चम्मच से मिलाने के बाद फिर इसको हाथ से थोड़ा सा मसल देंगे। हाथ से मसलने से क्या होता है कि प्याज का लरछा लरछा जो है अलग अलग हो जाता है फ्रेंड्स, और थोड़ा सा ये जो है सॉफ्ट हो जाता है मिलाने से हाथ से। और ये पकौड़ा जो है चना दाल का बहुत ही करारी रहता है फ्रेंड्स। ठंडा भी हो जाने पे इसका जो क्रिस्पी है वो सॉफ्ट नहीं होता है, एकदम क्रिस्प ही लगता है ये पकौड़ा।
तो आसान भी है बनाना, फुला दीजिए, पीस दीजिए मिक्सी में सारी सामग्री मिलाकर, तब इसको बनाइए। तो यहाँ हम क्या करेंगे, अब एक घंटा इसको हम फ्रिज में रख देंगे। अगर आपके पास समय है तो फ्रिज में रखिए, वरना मिलाइए और बनाइए। तो हमारे आज का डिनर था, ये डिनर में हम बनाए थे रोटी और पकौड़ा। तो देखिए पहले हम पकौड़ा को मिला, जितना सामग्री है मिलाकर फ्रिज में रख दिए और इधर हम रोटी बना लेंगे। रोटी हमें गरम गरम नहीं अच्छा लगता है पकौड़े पे, ठंडा रोटी, सॉफ्ट रोटी और करारी पकौड़ा आप बनाकर खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इस पर धनिया पुदीना की चटनी है तो क्या कहने। इसे ही एक एक करके हम सारी रोटियों को बना लेंगे और घी लगाकर इसको हम क्या करेंगे, कैसरोल में बंद करके रख देंगे, जिससे कि रोटी बिल्कुल सॉफ्ट रहेगी। क्योंकि पकौड़ा जो है वो करारी होता है, तो करारी रोटी इस पर अच्छी नहीं लगेगी फ्रेंड्स, सॉफ्ट रोटी ही अच्छी लगेगी। तो रोटी बन चुका है। अब हम यहाँ तेल गर्म कर लिए हैं। दो बॉल छोटे वाले बॉल से हम इसमें तेल डाल लिए हैं। तेल बिल्कुल गर्म होना चाहिए, तब उसमें आप पकौड़े डालिए। तो यहाँ हम देखिए गर्मा गर्म तेल में पकौड़े डाल रहे हैं चनर मनर करके। और इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर थोड़ी देर कर दीजिए, तेज़ आंच पर पकौड़े डालिए। और पकौड़े डालने के बाद मीडियम टू लो फ्लेम पर आप दो से तीन मिनट तक पकौड़े को रखिए, ताकि ये अंदर तक अच्छी तरह से पक जाए। जितना तेल हो उतना आप पकौड़े एक बार में डाल सकते हैं। चना दाल का पकौड़ा है, थोड़ा तेल तो ऑब्जर्व करता है, लेकिन स्वाद बहुत बनाता है फ्रेंड्स। तो देखिए जितना दूर में तेल था हम सारे में पकौड़े डालकर भर दिए हैं। अब एक एक करके हम चाकू या चम्मच की सहायता से पहले पकौड़े को पलट देंगे। इसमें छोलनी या पलटा हम लगाएंगे तो पकौड़े टूट भी सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि चना दाल थोड़ा सा रुखड़ा टाइप का होता है, बाइंडिंग जल्दी इसमें नहीं हो पाता है। तो एक साइड जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तब आप इसको पलटिए दूसरे साइड। उसके बाद आप क्या कीजिए, गैस को फ्लेम जो है उसको तेज़ कर दीजिए। तो देखिए कितना करारी पकौड़ा तैयार हो गया है। सात से आठ मिनट लगता है एक बज तैयार होने में फ्रेंड्स। तो देखिए हम इस तरह सारे पकौड़े को फ्राई करके और निकाल लिए हैं। आप बेसन का भी, बेसन पाउडर जो आता है, चना दाल का आटा, उसका भी आप पकौड़े बना सकते हैं। वो भी गर्मा गर्म खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है फ्रेंड्स। तो इसी तरह हम क्या करेंगे, सारे पकौड़े को तल लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है, कलर भी खूब सुंदर।
पकौड़े का। तो फ्रेंड्स, आप लोग कहाँ कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और फ्रेंड्स फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा रेसिपी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ हमारा जो पकौड़ा था बिल्कुल तल कर तैयार हो चला है। तो देखिए हम सेकंड बैच भी निकाल लिए हैं और इसी को में हम फ्राई हरी मिर्ची भी डाल दिए हैं। जो रोटी पकौड़ा, मिर्ची, अचार, चटनी खाइए, बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो देखिए यहाँ पकौड़ा के साथ हम सॉफ्ट मुलायम घी लगी हुई रोटी ले लिए हैं और ये है सॉस, बच्चे सॉस पसंद करते हैं, चटनी हो तो चटनी। और ये अमड़ा की और हरी मिर्ची की सब्जी है फ्रेंड्स। और मीठा के रूप में हम ले लिए हैं मालदा आम। तो देखिए स्वादिष्ट थाली हमारी डिनर वाली तैयार हो गई। तो रेसिपी अच्छी लगे फ्रेंड्स तो ज़रूर आप लाइक शेयर कमेंट करेंगे और अगली रेसिपी क्या बनाऊं ये भी कमेंट करके बताएंगे। तो देखिए है ना लजीज थाली हमारी तैयार है। ये डिनर के रूप में आप ले सकते हैं। और फिर अगर केवल आपको पकौड़ा चटनी खाने का मन हो, पकौड़ा सॉस खाने का मन हो, तो आप ऐसे भी चाय के साथ इसे लेकर आनंद उठा सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये थाली है हमारी और ये है हमारा केवल पकौड़ा सॉस। खाइए खिलाइए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी में। Bye bye.